दरो मत, हम कास सेंसस के बात कर रहे हैं, दरो मत, और सुनिये नहीं, गवराईए मत, दरो मत, और सुनिये, ये जो है, ये जो है, आपके OBC के बात भी सुनना चाहते हैं, ये OBC कम्यूनिटी का अपमान है, कितने OBC हैं, कितने दलित हैं, कितने आदिवासी हैं, और उस सवाल का जवाब सिर्फ कास सेंसस से मिल सकता है, इसको बदलिए, इसको आप बदलिए, ये जो बजट को चलाते हैं, इन में से OBC कितने हैं, नरेंद्र मोदी जी प्रधान मंत्री हैं, OBC के लिए काम करते हैं, मैंने ये सवाल पूछा, 90 में से सिरफ टीन OBC से हैं, जल्दी से जल्दी जो हमने कास सेंसस किया था, उसका डेटा आप रिलीज कीजिए, और अगर आप नहीं करेंगे, तो हमका डालेंगे, थांक यू, मतलब हमारे जो इंस्टिटूशन हैं, उनमें OBC की बागीदारी कितनी है, ये सवाल मैं पूछ रहा था, और मैंने अलग-अलग इंस्टिटूशन में थोड़ा रिसर्च किया, जो जो सेंट्रल इंस्टिटूशन, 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 तो मेने, I check, simple, simple thing I did, I said look what is the most important set of people in the government of India, the people who define how this country is governed, of course, Lok Sabha and Vidhan Sabha, but beyond that, they are the 90 secretaries of the government of India. 90 people, secretaries, are responsible for managing the core of the government of India. And I asked myself the question, how many of the 90 people come from the OBC community? And I was shocked and shattered by the answer. मैं, मैंने ये सवाल पूछा, कि ये जो 70 secretary है, sorry, 90 secretary है, ये जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं, जो बजट को चलाते हैं, इन में से OBC कितने हैं? नरेंडर मोदी जी प्रधान मंत्री हैं, OBC के लिए काम करते हैं, मैंने ये सवाल पूछा, मैं आपको जवाब देना चाहता हूँ. हिंदुस्तान के secretaries 90 में से सिरफ तीन OBC से हैं, और सुनिये, और सुनिये, और सुनिये, नहीं, गबराइए मत, दरो मत, और सुनिये, ये जो secretaries हैं, OBC कम्यूंटी से हैं, ये हिंदुस्तान के सिरफ 5% budget को control करते हैं, मतलब, अगर हिंदुस्तान का budget 44,0,0,0 का है, तो ये 2.47,0,0,0 का रोर, मतलब 5% control करते हैं, और सुनिये, मतलब ये जो है आप और विस्टी की बात तरह सुनना चाते है आप और विस्टी के घुलाब है अधिकार के बारे नहीं सुनना चाहते हैं यह यह जो है मैं मानने सदर्शन से आगरह करूँगा एक मिट एक मिट रुकी है मानने सभी मानने सदर्शन समान है डरो मतो डरो मतो इस पार्लेमेंट में नहीं बोलना चीए यह जो discussion है sir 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 this discussion because sir this speaker sir this discussion is about the transfer of power to the people of india the women being one group वोब प्रोफ दोब आज करूए जू झाल प्लिज को लिए का वुब खीए है तो पूसी मे रिए उन्रॉटेश था प्लिएग टो अप्लिट झाल से घ्यो जुब फिस घुषिंट डिल्यु आंट्पि अख।ा इन का लुब आगे हैं प्लिट्टरीं आज ग्यांद कॉंपर का अपमान है तो सवाल उठता है कि इस देश में कितने OBC हैं कितने धलित हैं कितने आदिवासी हैं और उस सवाल का जवाब सिर्फ का सेंसे से मिल सकता है तो मेरा सरकार को एक सुजाव है सबसे पहले यह जो महिला का बेल है इसको आप पास कीजिए आज पास कीजिए यह जो आपके लागو कीजिए और यह जो डी लिमिटेशन है जो आपlerini बोला और ये जो census है, इसकी कोई ज़रुवत नहीं है, 33% आप महिलाओं को सीधा दे दीजिए, और दूसरी बात, इसको बदल ये, इसको आप बदल ये, ये जो लिस्ट है, ये OBC समाज का अपमान है, 90 लोग हिंदुस्तान के सेकरेटरी हैं, उन में से 3 लोग OBC समाज के हैं, 5% बजट को कंट्रोल करते हैं, तो जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी, आप कास सेंसर्स कीजिए, जल्दी से जल्दी, जो हमने कास सेंसर्स किया था, उसका डेटा आप रिलीस कीजिए, और अग करेंगे तो हम कर डालेंगे थैंक यू